हेलो दोस्तों, आज आपके सामने मैं एक और वीडियो लेकर के आया हूँ जिसमें मैं आपको बताऊँगा कि एक स्टूडेंट company secretary कैसे बन सकता है, CS कैसे क्वालिफाई कर सकता है। देखो, बिल्कुल सीए की तरह ये भी एक कोर्स है जिसमें आप अपनी महारत दिखा सकते हो, आप किसी कंपनी को मैनेज करना सिखा सकते हो, आप किसी कंपनी के कंप्लाइंसेस, जो भी उसके ऊपर रेगुलेशंस होती हैं, उन सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है आपके ऊपर और आपको उसे अच्छी तरीके से निभाना होता है। हर कंपनी जिसके पास 10 करोड़ से ज़्यादा की टर्नओवर है उसको अपने अंडर में company secretary रखना ही होता है। तो आइए समझते हैं कि किस तरीके से एक स्टूडेंट CS क्वालिफाई कर सकता है। उससे पहले मैं हूं सीए Devendra Raheja. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं कहूंगा अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, और ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक भी ज़रूर करिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि आखिर कोई स्टूडेंट company secretary कैसे बन सकता है। देखिए, उससे पहले आपको ये बात समझनी पड़ेगी, company secretary बनने के लिए आपको तीन अटेम्प्ट, एक तीन एग्जाम्स दिए जाते हैं। एक होता है फाउंडेशन, एक होता है एग्जीक्यूटिव, एक होता है प्रोफेशनल। तीन एग्जाम होते हैं, आपको तीनों एग्जाम को क्वालिफाई करना पड़ेगा। सबसे पहले क्या है कि जब आप ट्वेल्थ पास हो जाते हो तो ट्वेल्थ पास हो जाने के बाद आप रजिस्टर कराते हो अपने आप को CS के अंडर में, जिसमें आप CS फाउंडेशन के लिए अपने आप को रजिस्टर कराते हो, जिसके अंदर में आपको चार सब्जेक्ट्स दिए जाते हैं, जिसको आपको, जिसको दो अलग-अलग ग्रुप्स में बांटा जाता है और आपको सभी एग्जाम्स को क्वालिफाई करना पड़ता है। दो घंटे का पेपर होता है, 100 मार्क्स का पेपर होता है और आपको हर सब्जेक्ट में 40% सिक्योर करना पड़ता है और इन चारों सब्जेक्ट का जो एग्रीगेट होगा वो 50% होना चाहिए। जब आप CS फाउंडेशन क्वालिफाई कर लेते हो उसके बाद आप रजिस्टर कराते हो अपने आप को एग्जीक्यूटिव में, लेकिन उससे पहले आपको एक बात समझनी पड़ेगी। जब आप ट्वेल्थ पास करवा लेते हो जाते हो तब आप अपने आप को फाउंडेशन में रजिस्टर कराते हो और रजिस्टर कराने के बाद कम से कम नाइन मंथ्स का आपको गैप देना पड़ता है। जब आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका होता है, नाइन मंथ्स का गैप हो चुका होता है, आप ट्वेल्थ क्वालिफाई कर चुके होते हो, इसके बाद आप अपीयर करते हो CS फाउंडेशन में और CS फाउंडेशन अपीयर होते ही, क्वालिफाई होते ही आप अपने आप को रजिस्टर कर जाते हो CS एग्जीक्यूटिव में। CS एग्जीक्यूटिव में टोटल सात सब्जेक्ट होते हैं जिसको दो अलग-अलग मॉड्यूल में बांटा गया है। पहले मॉड्यूल में है चार सब्जेक्ट, दूसरे मॉड्यूल में है थ्री सब्जेक्ट्स। इसकी जब मैं बात करता हूं तो तरीका बिल्कुल सेम है कि हर सब्जेक्ट में आपको 40% सिक्योर करना है और पूरे ग्रुप में टोटल का 50% आपको सिक्योर करना है। जब आप ये क्वालिफाई कर लोगे तब आप आगे के लेवल के लिए चले जाओगे। इसमें क्या होता है कि दो अलग-अलग ग्रुप के अलग-अलग एग्जाम देने होते हैं। आप चाहो, जैसे फाउंडेशन में होता था कि आपको एक ही बार चारों सब्जेक्ट के एग्जाम देने, अलग-अलग दिन होते हैं, दोनों ग्रुप एक साथ देने होते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, आपके पास चॉइस होती है। आप चाहो तो पहले मॉड्यूल वन दो, आप चाहो तो पहले मॉड्यूल टू दो, आप चाहो तो दोनों एक साथ दे दो, ये आपकी चॉइस है। जब आप ये दोनों एग्जाम क्वालिफाई कर लेते हो और साथ ही साथ CS एग्जीक्यूटिव को रजिस्टर करने के नाइन मंथ्स का गैप दे चुके होते हो। यानी कि जब आप CS एग्जीक्यूटिव के लिए रजिस्टर कराते हो तो नाइन मंथ्स का आप गैप देते हो, नाइन मंथ्स आपको स्टडी पीरियड दिया जाता है, उसके बाद फिर आप एग्जाम देते हो एग्जीक्यूटिव के। दोनों ग्रुप भी क्वालिफाई कर लिए हैं आपने। उसके बाद आपको जाना होता है ट्रेनिंग के लिए। ट्रेनिंग आपको करनी होती है किसी कंपनी के अंडर में, किसी company secretary in practice के अंडर में, यानी कि आप इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग भी कर सकते हो किसी कंपनी के अंडर में, या जो भी company secretary ऑलरेडी रजिस्टर्ड है उनके अंडर में भी कर सकते हो। कौन रजिस्टर्ड होता है? हर पर्सन जो company secretary क्वालिफाइड है और वो प्रैक्टिस कर रहा है, प्रैक्टिस का मतलब नॉर्मल एक ऑफिस में वर्किंग कर रहा है, तो उसके अंडर में आप ट्रेनिंग कर सकते हो। इसके बाद जब आपकी ट्रेनिंग होती है, 15 मंथ्स की ट्रेनिंग आपकी कंप्लीट हो चुकी होती है, आप अपने आप को CS प्रोफेशनल के लिए रजिस्टर करा चुके होते हो और यहाँ पे आकर के आपको आठ सब्जेक्ट का एग्जाम देना होता है जो दो मॉड्यूल्स में डिवाइड होता है। चार सब्जेक्ट एक मॉड्यूल में, चार सब्जेक्ट दूसरे मॉड्यूल में। यहाँ पे भी वही तरीका होता है कि हर मॉड्यूल को क्वालिफाई करना ज़रूरी है। फिफ्टी परसेंट आपको एग्रीगेट पाना होता है और हर सब्जेक्ट में फोर्टी परसेंट सिक्योर करना होता है। जैसे ही आप इस प्रोफेशनल एग्जाम को क्वालिफाई कर लेते हो, इसके बाद आपको करनी होती है पंद्रह महीने की एक और ट्रेनिंग, यानी कि टोटल पंद्रह महीने की पहले प्रोफेशनल से पहले और फिफ्टीन मंथ्स प्रोफेशनल के बाद। ये दोनों ट्रेनिंग क्वालिफाई हो जाए, फाउंडेशन क्वालिफाई हो जाए, एग्जीक्यूटिव क्वालिफाई हो जाए, प्रोफेशनल एग्जाम क्वालिफाई हो जाए, सारे एग्जाम क्वालिफाई हो जाए, उसके बाद आप अप्लाई कर देते हो मेंबरशिप नंबर के लिए और मेंबरशिप नंबर मिलते ही आप बन जाते हो company secretary. होपफुली आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इसको लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर भी करिएगा। Thank you for watching with this video, thank you and have a nice day.